Welcome dear teachers, आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे कि किस तरह से हमने Progression Activity करनी है udise plus के ऊपर ऑन student module. पूरा वीडियो देखिए, जो भी आपका डाउट होगा वो सारा क्लियर होगा। फिर भी अगर आपके पास किसी किस्म का कोई भी क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है, you can ask your question. पहली चीज़ है, हमारे पास जो मोबाइल में हमारा जो गूगल क्रोम ब्राउज़र है उसे ओपन करना है और यहाँ पे सर्च वाले इस बार में हम लोगों ने टाइप करना है udise plus. ये देख रहे हैं आप, udise plus आप लोगों ने टाइप करना है। टाइप करने के बाद जो पहला ही ऑप्शन हमारे पास आता है यहाँ पे udise plus student module, इस पे हम लोगों ने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्टूडेंट डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का पेज आ गया है। यहाँ पे सबसे पहली चीज़ जो है, we have to select our state और यूनियन टेरिटरी टू लॉग इन। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट करता हूँ अपनी यूनियन टेरिटरी, जो भी आपकी यूनियन टेरिटरी होगी या स्टेट होगी। And after that you will click on this go option, ठीक है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। ये हमें सीधे लॉगिन पेज पे लेके जाएगा। यहाँ पे हमने अपनी लॉगिन क्रेडेंशियल्स डालने हैं, that is our user ID, then password, और जो यहाँ पे हमारा जो कैप्चा है एज it is यहाँ पे हम लोगों ने फिल करना है। And finally we will click on this login option. तो चलिए हम अपनी डिटेल्स डालते हैं। मैंने आपने लॉगिन क्रेडेंशियल्स डाल के यहाँ पे लॉगिन किया है। ऊपर ही आपको दिख रहा है current academic session that is 2024-25। इस पे हम लोगों ने जो है वो क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद स्कूल इंफॉर्मेशन यहाँ पे खुलेगी, इसे हम लोगों ने करना है यहाँ से क्लोज़, अगर आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये जो हमारे पास स्कूल डिटेल्स हैं ग्रेड वाइज बच्चों की for the session, for the current academic session that is 2024-25, यहाँ पे सारा अभी ज़ीरो ज़ीरो ही दिखाया, दिखा रहा है। सबसे पहले हम लोगों ने क्या करना है, we have to complete our progression activity, then we have to finalize that progression activity, फिर जाके हमारे बच्चे जो है वो यहाँ पे आएंगे। आगे क्या क्या करना होगा वो अगली वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा। फ़िलहाल आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से हम लोगों ने जो है वो Progression Activity करनी है, किस तरह बच्चे को प्रमोट करना है, ठीक है। तो उसके लिए हम लोगों ने क्या करना है, लेफ़्ट साइड पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ऑप्शन है हमारे पास Progression Activity, इस पे हम लोगों ने जो है वो क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोग्रेशन मॉड्यूल जो है वो खुल रहा है। साथ में यहाँ पे कुछ और ऑप्शन है इस साइड राइट साइड में है प्रोग्रेशन यूज़र मैनुअल, अगर आप पढ़ना चाहेंगे तो एक मैनुअल है। फिर है view summary, then we have progression summary section wise बच्चों की, ठीक है। Then we have final progression, ठीक है। लेकिन सबसे पहला स्टेप जो हमारा है that is we have to perform the progression activity. उसके लिए हम लोगों ने क्या करना है, यहाँ प्रोग्रेशन मॉड्यूल के नीचे आपको यहाँ एक टेप दिख रही है गो, इस पे हम लोग जो है वो क्लिक करेंगे।
तो यहाँ क्या करना है फिर आगे हमें, first we have to select class and section. हर एक क्लास, हर एक बच्चे को Progression Activity में लाना है, यानी उसको प्रमोट करना है जिस तरह का उसका स्टेटस रहा है। आपके पास रिजल्ट रजिस्टर सामने होना चाहिए और अटेंडेंस रजिस्टर भी आपके पास होना चाहिए, तब जाके ये डिटेल आप एक्चुअल में फुल फिल कर पाएंगे। ठीक है, सबसे पहली चीज़ है, मैं यहाँ पे कोई भी क्लास सेलेक्ट करता हूँ, मगर सारी क्लासेस में जितने भी बच्चे हैं उनकी Progression Activity करनी है। फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल के तौर पर मैं क्लास फाइव को सिलेक्ट करता हूँ एंड सेक्शन यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ, that is a. अब मैं ये जो गो वाला ऑप्शन है यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बच्चों की डिटेल आ गई है। पहले ही यहाँ पे स्टूडेंट बेसिक डिटेल आएगा, ठीक है। Then we have progression status, then we have eligible oblique promoted class section, ठीक है। उसके बाद हमारे पास है प्रोग्रेस्ड ऑन, किस दिन ये Progression Activity की गई, और साथ में यहाँ पे स्टेटस भी है। And finally we have action. एक एक चीज़ मैं आपको इन डिटेल यहाँ पे बताऊंगा। पहली चीज़ बच्चे की यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं प्रोग्रेशन स्टेटस, इसमें भी आपके पास आएंगे चार ऑप्शन। पहला ऑप्शन है promoted oblique passed with examination, यानी हमारा बच्चा जो है उसने क्लास पास की है एग्ज़ाम देके। दूसरा ऑप्शन है not promoted, ठीक है, not promoted oblique not passed oblique repeater, यानी अगर प्रमोट नहीं किया आपने बच्चे को या बच्चा पास नहीं हुआ है या रिपीटर है, तो then you will select second option. Option हमारे पास है promoted oblique passed without examination, और चौथा हमारे पास है डिसकंटिन्यूड बिफोर एग्जामिनेशन। ये चीज़ आप इम्पॉर्टेंट याद रखिए, ठीक है। अगर कोई बच्चा एग्ज़ाम देने से पहले ही स्कूल छोड़ देता है तो उस केस में हमें ये वाला ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट करना है। फिलहाल मेरे केस में पहला ही ऑप्शन है, that is promoted oblique passed with examination, ये वाला सिलेक्ट हो गया। दूसरी चीज़ नीचे मार्क्स इन परसेंटेज, यानी इस क्लास में जो लास्ट फिफ्थ क्लास थी इसकी, इसमें इतने किसने कितने मार्क्स लिए, यहाँ पे मैं वो डालूंगा। Then we have number of days attended, ठीक है। Then we have schooling status, ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्या बच्चा इसी स्कूल में अभी पढ़ता है या टीसी लेके या बगैर टीसी लेके सर्टिफिकेट लेके स्कूल से गया है। तो मेरे केस में अब भी बच्चा इसी स्कूल में पढ़ता है। अगर बच्चा सर्टिफिकेट लेके गया है तो दूसरा ऑप्शन आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। तो मेरे लिए पहला ही ऑप्शन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एलिजिबल प्रमोटेड क्लास ये ऑटोमेटिकली आएगा, ठीक है। अगली क्लास सिक्स है और यहाँ पे सेक्शन हम लोगों ने सेलेक्ट करना है, that is selection section A. Then we have status, status अभी पेंडिंग शो कर रहा है, ठीक है।
तो यहाँ पे आगे देखिए प्रोग्रेस्ड ऑन, ये भी अभी नहीं दिखाएगा जब तक ना मैं इसको आगे यहाँ पे अपडेट करूँगा, क्योंकि मैंने सारा काम कंप्लीट किया है। अब मैं अपडेट वाले ऑप्शन पे जो है वो क्लिक करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे दिखा रहा है स्टूडेंट डिटेल्स अपडेटेड सक्सेसफुली, तो यहाँ पे हम ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं होंगे, यहाँ स्टेटस जो पहले पेंडिंग दिखा रहा था अब दिखा रहा है डन। इसी तरह से हर बच्चे की Progression Activity करनी है और वो डेट भी दिखाएगा और टाइम भी दिखाएगा किस टाइम आपने बच्चे की जो है वो Progression Activity की है, ठीक है। अब मैं मान लीजिए मेरे पास ऐसा बच्चा है जिसकी जो हमारे स्कूल की फाइनल क्लास है वो पास की है, तो उस केस में हम लोगों ने क्या करना है, उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, first of all I will select class, जो मेरे स्कूल की फाइनल क्लास है, टॉप मोस्ट क्लास है, that is eight. Then I have to select section, यहाँ पे सेलेक्ट किया और गो पे यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए, ठीक है, इसी तरह सब कुछ आएगा, ठीक है। तो पहली चीज़ है प्रोग्रेशन स्टेटस, तो promoted oblique passed with examination, ठीक है। दूसरी चीज़ है मार्क्स इन परसेंटेज, ठीक है। दूसरी चीज़ जो आपके पास है that is marks in percentage, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो है वो डेसिमल नहीं लगा सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपके पास 89 पॉइंट समथिंग है, you will write 89। Then we have number of days school attended, ठीक है, कितने दिन स्कूल ये बच्चा आया वो यहाँ पे हमने लिखने हैं। Then we have schooling status. Schooling status हमारे पास क्या है, क्योंकि ये मेरी टॉप क्लास है तो यहाँ पे सीधे एक ही ऑप्शन दिखाता है, left school with TC oblique without TC. तो मेरे केस में यही होगा, ठीक है। लेकिन अगर बीच में किसी क्लास का बच्चा सेकंड क्लास का, फर्स्ट क्लास का, थर्ड का, फोर्थ का, फिफ्थ का कहीं जाता है तो वहाँ पे भी ये ऑप्शन आएगा, मगर ये दूसरा ऑप्शन होगा। पहला ऑप्शन जो होगा studying in the same school वाला होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए eligible oblique promoted class and section, इसकी ऑटोमेटिकली यहाँ पे नाइन्थ आएगी। अगर आपका स्कूल फिफ्थ तक है, जब आप फिफ्थ वालों को प्रमोट करोगे तो वहाँ Progression Activity जब आप करोगे तो यहाँ पे क्लास ऑटोमेटिकली अगली क्लास आएगी। सेक्शन यहाँ पे हम सेलेक्ट नहीं कर सकते हैं, इस बच्चे को कोई और स्कूल जो है वो इंपोर्ट कर लेगा, क्योंकि यहाँ से इसने फाइनल क्लास पास की है, यहाँ से सर्टिफिकेट लेके गया है ये बच्चा, ठीक है। स्टेटस आगे फिर से पेंडिंग शो करेगा जब तक ना मैं आगे इसको अपडेट करूँ। अब मैं इस अपडेट वाला जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करता हूँ। जो ही जो ही मैं अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ दिखा रहा है are you sure to update student record with left school with TC oblique without TC. Yes, इसको हम लोगों ने कंफर्म करना है, ठीक है। हम कंफर्म वाले ऑप्शन पे जो है वो क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दिखाएगा स्टूडेंट्स डिटेल्स अपडेटेड सक्सेसफुली और यहाँ पे हम ओके पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने जाना कि किस तरह से हम बच्चे को प्रमोट कर सकते हैं, ठीक है, कौन कौन से इंपॉर्टेंट ऑप्शंस हैं जिनका ख्याल रखना है। तो आगे भी UDISE के ऊपर वीडियोस आती रहेंगी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।